हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल suhail academy में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। और आप सभी लोगों को पता है कि आपकी रेलवे में आरपीएफ एंड एसआई और आपकी कांस्टेबल की आपकी जो वैकेंसी है 2024 वाली दोस्तों, उसका नोटिफिकेशन आपको अप्रैल में देखने को मिलने वाला है। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बच्चे ऐसे होते हैं जो आपकी सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, वो नहीं चाहते या फिर इस टाइप के कैपेबल नहीं हैं कि वो कहीं भी ऑफलाइन में जाकर दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार रुपये फीस देकर कहीं पर भी कोचिंग कर सकें। तो दोस्तों ऐसे में हमारी मेन चीज़ हो जाती है सेल्फ स्टडी, और सेल्फ स्टडी के लिए दोस्तों स्पेशली हो जाती हैं बुक्स। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं बेस्ट बुक आपकी RPF SI and constable के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको जो बुक्स बताने वाला हूँ, एक तो वो बिगिनर्स के लिए होंगी और दूसरी बात जिनका थोड़ा बहुत दोस्तों बेसिक क्लियर है उनके लिए भी दोस्तों आपकी बुक्स देखने को मिलेंगी। सबसे पहले दोस्तों रेलवे में आपकी जो सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है और जो आपकी कांस्टेबल की वैकेंसी है उसमें दोस्तों आपका सिलेबस क्या है, तो सबसे पहले एक बार आपको सिलेबस बता देता हूं, उसके बाद आपको सब्जेक्ट वाइज दोस्तों बुक्स भी मैं आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले दोस्तों जी के जी एस जिसके 50 क्वेश्चन आपके आएंगे, RPF constable and SI दोस्तों दोनों जगह आपके 3 सब्जेक्ट ही पूछने जाने हैं, ठीक है। मैथ्स की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, यहां पर सिर्फ और सिर्फ आपकी अर्थमेटिक आएगी जिसके 35 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। सिर्फ दोस्तों आपकी अर्थमेटिक यहां पर पूछी जानी है, अर्थमेटिक एडवांस दोस्तों यहाँ पर आपकी नहीं पूछी जाएगी। अर्थमेटिक में दोस्तों आपकी मेंसुरेशन जरूर पूछी जाएगी, two D and three D, clear है। रीजनिंग दोस्तों आपसे पूछे जाएंगे, यहाँ पर भी आपके कितने सर 35 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप चाहे सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पर जाएं, चाहे आप कांस्टेबल की पोस्ट पर जाएं, दोनों जगह आपका दोस्तों सिलेबस सेम ही देखने को मिलेगा। और सिलेक्शन प्रोसेस क्या है दोस्तों, आपका सीबीटी फर्स्ट होगा, उसके बाद में दोस्तों आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा जिसमें रनिंग वगैरह होगी, और उसके बाद दोस्तों आपका पीएमटी जिसमें दोस्तों फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होता है, जिसमें आपकी हाइट है, आपकी चेस्ट है, सब कुछ आपसे लॉन्ग जंप, हाई जंप वगैरह सब दोस्तों आपसे वहां पर करवाई जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपका मेडिकल, फिर उसके बाद दोस्तों आपकी ज्वाइनिंग वगैरह हो जाएगी। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों सिंगल पेपर आपका होगा, चाहे आप कांस्टेबल का एग्जाम दें, चाहे आप सब इंस्पेक्टर का दोस्तों एग्जाम दें। सीबीटी टू आपका दोस्तों इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ सिंगल पेपर पर दोस्तों आपका सिलेक्शन यहां पर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले जीके जीएस की अगर मैं बात करता हूं बुक्स के लिए दोस्तों, तो यहां पर जीके जीएस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी दोस्तों किसमें, RPF SI में एंड RPF constable में। तो सबसे पहले तो यही देखिए जीके जीएस के लिए दोस्तों अगर मैं बात कहूं तो सबसे बेहतरीन बुक दोस्तों आपकी लूसेंट हमेशा ही सही रही है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, बिगिनर हो, कुछ भी हो दोस्तों, आप आपके पास दोस्तों लूसेंट होनी ही चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जीके और जीएस है, तो यहाँ पर जीएस का रोल भी दोस्तों अच्छा खासा आपको आरआरबी की वैकेंसीज में मिलता है। और आरआरबी की वैकेंसीज में दोस्तों जीएस के लिए मैं आपको, आपको बताऊं या फिर कुल अगर मिलाकर मैं कहूं साइंस के लिए, ठीक है, तो साइंस के लिए दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि कोई ऐसी बुक मिले जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हों, तो देखिए सबसे पहली बात कोई भी स्पॉन्सर्स वीडियो ये नहीं है, जो भी मैं आपको बुक्स बताऊंगा आप कहीं से भी ले लेना, कोई भी स्पॉन्सरशिप दोस्तों यहाँ पर नहीं होगी। तो सबसे पहले दोस्तों आपकी यूथ कंपटीशन टाइम्स की अगर मैं बात करता हूँ तो ये यूथ कंपटीशन टाइम्स की मेरे पास दोस्तों मैथ की बुक है जो सिर्फ और सिर्फ आरआरबी के ऊपर है। ऐसे ही दोस्तों इनकी जनरल साइंस की बुक आती है, वो भी दोस्तों आपको मिलेगी, जिसमें पूरी सामान्य जानकारी वाली आती है, जिसमें आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, जियोग्राफी सब कुछ स्टैटिक जीके वगैरह सब मिलेगी और उसके साथ में दोस्तों आपको साइंस भी मिलेगी। तो मेरे पास मैथ की है, आपको क्या करना है साइंस के लिए दोस्तों, जनरल साइंस के लिए या फिर जीके के लिए आपको यूथ कंपटीशन टाइम की आपको आरआरबी की दोस्तों ये बुक ले लेनी है, जो दोस्तों आप कहीं से भी ले सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको सभी आरआरबी में जितने भी आपके एग्जाम होते हैं, चाहे वह आरआरबी का दोस्तों ग्रुप डी का एग्जाम हो, एनटीपीसी हो, एएलपी हो, टेक्नीशियन हो, या फिर कोई भी दोस्तों आपकी वैकेंसी हो, आरपीएफ की एसआई हो, चाहे कांस्टेबल हो, सभी दोस्तों आपको इसमें जो है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं यूथ कंपटीशन टाइम्स की दोस्तों बुक में। क्लियर है? तो आपके लिए मैंने बताया जीके जीएस के लिए सबसे बेस्ट आपकी लूसेंट है। लूसेंट से आप जीके बेहतरीन तरीके से तैयार करें, जीके जीएस तैयार करें। और अगर आप चाहते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम देख पाएं कि कैसे दोस्तों पूछे जाते हैं हमारे किसमें सर आरआरबी में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसके लिए दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि आप यूथ कंपटीशन टाइम्स की सामान्य जानकारी की बुक परचेज कर सकते हैं कहीं से भी। क्लियर है? उससे आपको दोस्तों ये पता लग जाएगा कि हमारे एग्जाम्स का लेवल क्या रहता है, चाहे वह हमारे कोई भी एग्जाम हो दोस्तों आरआरबी से रिलेटेड। क्लियर है? तो जीके जीएस की तो मैंने बात करी, जीके जीएस में ही आपका करंट अफेयर भी आएगा। करंट अफेयर के लिए दोस्तों आप स्पीडी बुक को परचेस करें, लेकिन उसको आप अपने एग्जाम से एक महीना पहले ही परचेस करें। अभी दोस्तों परचेस करने की आपको कोई जरूरत नहीं है। स्टैटिक जीके का दोस्तों अच्छा खासा रोल आपका हर एक एग्जाम में रहने लगा है, चाहे वो आरआरबी के एग्जाम हो, चाहे वो एसएससी एग्जाम हो, या फिर आपके दोस्तों यूपी ट्रिपल एससी या फिर यूपी पुलिस, यूपीएसआई, कोई भी दोस्तों आपका एग्जाम हो, आपका दोस्तों स्टैटिक जीके का रोल अच्छा खासा रहने लगा है। और स्टैटिक जीके के लिए दोस्तों मैं अगर आपको बुक कोई भी रेफर करता हूं दोस्तों, तो स्टैटिक जीके के लिए दोस्तों एक बुक आपकी ये आती है जो दोस्तों आपकी रोजगार विद अंकित की है, और दिल्ली पुलिस में दोस्तों बहुत ज्यादा इससे हेल्प मिली थी। एसएससी के लिए दोस्तों बहुत शानदार बुक है। तो आप स्टैटिक जीके अगर बेहतरीन करना चाहते हैं, पतली सी दोस्तों आपकी ये बुक है स्टैटिक जीके की। स्टैटिक जीके के लिए दोस्तों आप ये ले सकते हैं, रोजगार विद अंकित की स्टैटिक जीके की बुक है। आपको शायद निन्यानवे रुपए में भी दोस्तों ये ऑफर में कभी-कभी आपको मिल जाती है। तो इस बुक को दोस्तों आप कहीं से भी परचेस कर सकते हैं जहां से आपकी इच्छा हो। स्टैटिक जीके के लिए दोस्तों इस बुक को ले सकते हैं। अच्छी खासी दोस्तों बुक है और इतनी ज़्यादा हैवी नहीं है कि आपको पढ़ने में दिक्कत हो। तो आज हम उन बुक्स की बात करेंगे जो ज़्यादा हैवी ना हो, जिससे दोस्तों आप कंप्लीट कर सकें। क्लियर है? उसके बाद दोस्तों आपकी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्या चीज़ सर, यहाँ पर दोस्तों रीजनिंग। क्योंकि दोस्तों अगर जीके जीएस और अगर आप रीजनिंग बढ़िया करते हैं, लगभग आपके दोस्तों कितने क्वेश्चन यहाँ से, पिचासी क्वेश्चन दोस्तों आपके यहाँ से हैं, किस यहाँ से सर, जीके जीएस और रीजनिंग से। तो जीके जीएस और रीजनिंग में, रीजनिंग में तो 35 क्वेश्चन है, लगभग 30 क्वेश्चन करने की आप लोग कोशिश करना ही। यहाँ 50 में से दोस्तों 35 प्लस क्वेश्चन करने की यहाँ पूरी आपकी कोशिश रहनी चाहिए। लगभग दोस्तों 65 प्लस क्वेश्चन आपके किससे सर, रीजनिंग और जीके जीएस से दोस्तों आपके बनने चाहिए आपके आरआरबी के एग्जाम्स के लिए। ठीक है, तो रीजनिंग के लिए दोस्तों अगर मैं आपसे बुक कहूँ, कोई भी मोटी बुक मैं आपको रेफर नहीं करूंगा। ये एस चंद की दोस्तों एक बुक है, ये दोस्तों बहुत अच्छी खासी पतली बुक है दोस्तों और इसे आप आराम से कंप्लीट कर सकते हैं। जब हमारे पास लगभग इतनी इतनी मोटी बुक्स हम परचेस कर लेते हैं, लेकिन फिर उन बुक्स को दोस्तों पढ़ने का हमारा मन नहीं करता। ये सबसे बड़ा दोस्तों डिसएडवांटेज होता है मोटी बुक्स को लेने का, क्योंकि इतनी मोटी बुक है, पढ़ने का मन ही नहीं करता उसको देखकर कि यार इतना पढ़ना है, फिर बच्चा वहीं से दोस्तों क्या हो जाता है, डिमोटिवेट हो जाता है। तो हमेशा जब भी आप स्टार्टिंग करें किसी चीज़ की, जब आप बिगिनर हो तो हमेशा दोस्तों पतली बुक्स को सबसे पहले प्रेफर करें, क्योंकि पतली बुक्स आपने पढ़ी, जब आप में बैठने की दोस्तों बेहतरीन दोस्तों आपने प्रैक्टिस कर ली, कुर्सी पर बैठने की आपने आदत बना ली, उसके बाद दोस्तों आप मोटी सी मोटी बुक्स भी कर कर ले जाएंगे। लेकिन सबसे पहले स्टार्टिंग करें कि हम कम से कम कंटेंट वाली, जिसमें थोड़ा लिमिटेड चीज़ हो, हम उससे दोस्तों शुरुआत करें, ठीक है। पहले ही ज़्यादा हैवी चीज़ नहीं लेनी है। जैसे बच्चे जिम में जाते हैं, अगर आप भी कभी जिम करते होंगे तो एकदम से वेट आप नहीं उठाते, पहले दो किलो का, फिर पाँच किलो का, फिर दस किलो का, फिर पंद्रह किलो का, हल्के हल्के जब आपकी एफिशिएंसी बढ़ती रहती है, आप वेट दोस्तों इंक्रीज करते रहते हैं। ऐसे ही स्टडी का दोस्तों सीन है, स्टार्टिंग हल्के हल्के छोटी छोटी बुक से ही करें, उसके बाद में दोस्तों आप जाइए मास्टर रीजनिंग पर जाइए या उससे अच्छी बुक हो कोई उस पर जाइए, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग अगर बात करते हैं कि इन सब की प्रैक्टिस के लिए और मैथ्स के लिए अगर मैं आपसे कहूँ तो आपको मैंने कहा कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आपकी क्या आएगी सर, अर्थमेटिक आएगी। यहाँ पर दोस्तों कोई भी आपका एडवांस का सीन, कोई भी दोस्तों एडवांस की चीज़ यहाँ पर आपसे नहीं पूछी जाएगी। तो अगर अर्थमेटिक की मैं बात करता हूँ और अर्थमेटिक में मैं आपसे कहूँ कि अर्थमेटिक कोई ऐसी बुक बता दूं जिसमें दोस्तों आपको क्वेश्चंस भी मिले, जिससे दोस्तों आपकी प्रैक्टिस भी हो जाए और जो आपके दोस्तों एक तरीके से क्लास नोट्स का काम करे, तो दोस्तों एकमात्र बुक है आपकी राकेश यादव सर की। ये दोस्तों पूरी अर्थमेटिक के ऊपर बुक है, ठीक है। ये आपकी यूपीएसआई में भी काम आएगी, आपके एसएससी में भी काम आएगी, आपकी रेलवे में भी काम आएगी, हर किसी में दोस्तों आपकी ये बुक काम आएगी। ऐसी चीज़ दोस्तों, ऐसी बुक्स आपको बताऊंगा जो आपकी एक एग्जाम में नहीं, आपकी लगभग सभी एग्जाम में दोस्तों काम आए। तो ये राकेश यादव सर की बुक है, जहां से दोस्तों लगभग लाखों बच्चों ने दोस्तों इसको पढ़कर सीजीएल क्रैक किया है, सीएचएसएल, एमटीएस, सीपीओ, बहुत अच्छी अच्छी जॉब दोस्तों जिससे पढ़कर क्रैक किया है। तो अर्थमेटिक के लिए दोस्तों आप क्लास नोट्स ले लें, और अगर आप चाहते हैं कि बुक्स ही हमें लेनी है, हमें क्लास नोट्स नहीं लेने हैं, ये क्लास नोट्स जबकि दोस्तों बहुत अच्छे हैं, सबसे ज़्यादा मार्केट में बिकने वाले दोस्तों ये नोट्स हैं राकेश यादव सर के। और आपको कोई बुक ही चाहिए कि सर हम बुक से ही पढ़ेंगे, तो बुक से पढ़ने के लिए सर फिर आप ये ले सकते हैं जो आर एस अग्रवाल की बुक है, ये लगभग इतनी मोटी बुक है दोस्तों, और इसको दोस्तों आप ले सकते हैं। ये आपके लिए दोस्तों और भी दोस्तों क्लास नोट्स के अच्छे आपको ये भी ले सकते हैं, ठीक है। तो या तो क्लास नोट्स लें या फिर आप बुक लें। ज़्यादा बुक का चट्टा लाइब्रेरी नहीं बनाना है रूम को, कम बुक्स लें, लिमिटेड बुक्स लें, दो सौ तीन बार अपनी जो है बुक्स को कंप्लीट करें जब तक दोस्तों आपका एग्जाम कंप्लीट ना हो जाए। क्लियर है? तो मैथ की मैंने बात करी आपसे, मैंने क्लास नोट्स आपको बता दिए, मैंने मैथ के लिए और साइंस के लिए दोस्तों यूथ कंपटीशन टाइम्स की भी मैंने आपको बुक बता दी। उसके बाद दोस्तों मैंने रीजनिंग के लिए भी आपको ये बुक सजेस्ट कर दी है। बाकी दोस्तों आपका जो भी रहे, जितनी भी चीज़ें आप पढ़ें, उसके लिए दोस्तों तीन से चार काम हैं दोस्तों जो आपको करने हैं, उस पर थोड़ा सा ध्यान आप सभी लोग देना। जैसे मान लीजिए दोस्तों सबसे पहले आपको जो करना है वो दोस्तों आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, ठीक है।
सर सिलेबस कंप्लीट होना जरूरी है किसी भी वैकेंसी में सिलेक्शन लेने के लिए। कोई भी वैकेंसी हो, चाहे वो एमटीएस हो, चाहे वो आपकी हवलदार की वैकेंसी हो, चाहे वो सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी हो, सिलेबस आपका कंप्लीट होना चाहिए। जो भी सिलेबस आपने पढ़ा है दोस्तों, उसका दोस्तों रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना पढ़ रहे हैं सर उसको रिवाइज जरूर करते रहेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, प्रैक्टिस बहुत करनी है, ठीक है। मैथ कंप्लीट करी, रीजनिंग कंप्लीट करी, उसके बाद दोस्तों प्रैक्टिस करना स्टार्ट करी। चौथा दोस्तों स्तंभ है आपका मॉक टेस्ट, ठीक है। ये चार काम हैं दोस्तों जो आपको करने ही करने हैं। और जब लगभग आपका दोस्तों 50% सिलेबस कंप्लीट हो जाए, उसके बाद दोस्तों आपको ये मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर देने हैं। स्टार्टिंग में मॉक टेस्ट नहीं लगाना है, पता लगा 100 नंबर की तैयार, 100 नंबर का पेपर है और 5 नंबर की आपकी तैयारी है और मॉक टेस्ट लगाने बैठ गए तो भैया फिर ही औंधे मुंह गिर जाओगे, फिर आपका मनोबल टूट जाएगा। तो जब तक 50% तैयारी ना हो मॉक टेस्ट आपको नहीं लगाने हैं। लगभग 50% सिलेबस जब आपका कंप्लीट हो उसके बाद ही दोस्तों मॉक टेस्ट आपको अटेम्प्ट करने हैं। और मॉक टेस्ट भी एक लिमिट में ही लगाने हैं, लगभग 15 फुल मॉक लगाने हैं आपको। इससे ज़्यादा कोशिश मत करिएगा लगाने की, ज़्यादा खिचड़ी पकाने की कोशिश नहीं करनी है। लगभग maximum to maximum 15 mock test आपको फुल लेंथ लगाने हैं, इससे ज़्यादा मॉक टेस्ट नहीं लगाने हैं। क्लियर है? इतनी बात सभी को दोस्तों समझ में आ गई। सिलेबस कंप्लीट, रिवीजन करना है जो पढ़ा, उसके बाद हमें प्रैक्टिस करनी है, जितनी भी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, मैथ की ज़्यादा प्रैक्टिस करें, रीजनिंग की ज़्यादा प्रैक्टिस करें, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर खेल आपका 90 मिनट का भी है। 90 मिनट में 120 क्वेश्चन, जिसमें से 35 क्वेश्चन आपके रीजनिंग, 35 क्वेश्चन मैथ, मतलब 70 क्वेश्चन आपके ऐसे हैं जो आपके दोस्तों टाइम लेने वाले क्वेश्चन हैं, और मिनट सिर्फ और सिर्फ आपके 20 हैं, 90 है, ठीक है। इसमें से 20 मिनट आपके लगभग बचेंगे सिर्फ और सिर्फ जीके और जीएस के लिए। तो इसलिए टाइम मैनेजमेंट भी दोस्तों यहाँ पर बहुत जरूरी है आपका RPF SI में एंड कांस्टेबल में। क्लियर है मेरी बात? 120 क्वेश्चन आएंगे, 120 मार्क की दोस्तों ये आपकी परीक्षा होगी, 90 मिनट का समय। नेगेटिव मार्किंग आपकी वन बाई थर्ड की दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी RPF SI में एंड कांस्टेबल में। क्लियर है मेरी बात? तो ये सब चीजें आपको याद रखनी है। जो बुक्स दोस्तों मैंने आपको सजेस्ट की हैं वो बुक्स दोस्तों आपको याद रखनी है, और लूसेंट दोस्तों आपके पास होनी ही चाहिए, क्योंकि लूसेंट की दोस्तों बुक से ही आपको जी के जी एस बहुत अच्छी तैयार बच्चे कर लेते हैं। साइंस के लिए मैंने आपको बता ही दिया दोस्तों, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी कर सकते हैं, जो दोस्तों आप ले सकते हैं यूथ कंपटीशन टाइम्स के। क्लियर है? मैथ्स के लिए, अर्थमेटिक के लिए मैंने आपको बताई राकेश यादव सर की बुक जो आपकी क्लास नोट्स हैं, ठीक है। या फिर दोस्तों आप लोग क्या कर सकते हैं, आर एस अग्रवाल की बुक ले सकते हैं, आर एस अग्रवाल की बुक ले सकते हैं, या फिर और भी दोस्तों कोई अदर राइटर हो उसकी बुक भी आप ले सकते हैं, नो डाउट, ठीक है। रीजनिंग के लिए दोस्तों मैंने आपको बता दी, या तो आप मास्टर रीजनिंग, देखिए मास्टर रीजनिंग में आपको इसलिए नहीं बता रहा हूं क्योंकि दोस्तों इसकी मोटाई बहुत है, बच्चा डिमोटिवेट हो जाता है। तो पहले स्टार्टिंग करें थोड़ी पतली बुक से, थोड़ी कमजोर बुक से, क्लियर है। उसके बाद दोस्तों हैवी बुक्स पर जाएं तो दोस्तों अच्छा रहेगा आप सभी लोगों के लिए, ठीक। बाकी कोई दिक्कत कोई डाउट आपका हो दोस्तों तो कॉमेंट कर कर पूछ सकते हैं।
एक वीडियो में और लेकर आ जाऊंगा, जिससे दोस्तों आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है दोस्तों लाइक जरूर करेंगे, चैनल पर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और जीके जीएस के लिए एक बात आपको बता दूं, अगर आप फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ चाहते हैं जीके जीएस की, चाहे हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, स्टैटिक हो, सभी की दोस्तों पीडीएफ मैंने अपने टेलीग्राम पर और अपने एप्लीकेशन जो है हमारा suhail academy के नाम से प्ले स्टोर पर, उस पर दोस्तों आपको फ्री में पीडीएफ मिल जाएंगी। तो फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे आप इन दोनों जगह पर चैनल पर जाकर दोस्तों वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों, जय हिंद।